हेलो स्टुडेंट्स आज के इस वीडियो में हम सांखेंकी के मुख्य चेप्टर केंदरी प्रवर्तियों के माप से रिलेटेट टॉपिक बहुलग के बारे में चर्चा करेंगे किस परकार से सतत्स्रेणी में बहुलग का निजारन किया जाता है इसके बारे में पहले से भी चेप्ड वीडियो बनाया या जिसमें सतत्सरेणी में बहुलग के प्रकाड से निकाला जाता है उसकी हमने चर्चा किया थी कई बार्ट जो हमें क्लास इंट्रवल है वह दिसंदिंग ओडर में दिया हुआ होता है तो ऐसी श्तितफी में बहुलग का निर्दान के एस प्र 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50 दिया जाता है, अगर descending order में ऐसे हो, 50 to 40, 30 to 40, 20 to 30, 10 to 20, 0 to 10, तो इस प्रकार से अगर class interval दिया हो, तो हमको बावलक निग्यार करने के लिए यह सुत्र प्रयोग में लेना पड़ेगा, Z is equal to L2 minus F1 minus F0 upon 2F1 minus F0 minus F2 multiply by I, पहले वाले सुत्र में यह प्लस यूज़ करते हैं, यहां L1 यूज़ लेते हैं, पर यहां चुकि descending order है, तो descending order में हमको यह सुत्र प्रयोग में लेना है, F1 की value वहिए, बहुलक वर की आवरती, बहुलक वर के पहले की आवरती, बहुलक वर के बात की आवरती, class interval, बात की चीज़ें सब वहिए और आपको यहां L1 की जिगा L2 काम मिलेना है, यह प्लस की जिगा माइनस काम मिलेना है, वो आपको ध्यान में रखना है अगर descending order हो, तो आपको इस सवाल करके बताता हूं, जिसमें descending order में किस प्रकार से बहुलक को निर्दारन की आज़ाता है, उसके बादे में हम चर्चा करेंगे, माली जी पिशनम को दे रखा है, 55 to 60, 50 to 55, 45 to 50, 40 to 45, then 35 to 40, then 30 to 35, then 25 to 30, then 22 to 25, यह हमको class interval दे रहा है, frequency दे रखिए, frequency दे रखिए, 5, 7, 12, 15, 18, 8, 7, 5, तो सब से पहले तो हमको क्या करना पड़ेगा, बहुलक वर्ग का निर्दारन करना पड़ेगा, और बहुलक वर्ग का निर्दारन करने के लिए वह हमको grouping करनी पड़ेगी, और यह देखना अरखिए, यह देखना है बहुलक हमरा 35-40 के बीच में, यह 40-45 के बीच में, आप यह 15-50 के बीच में, तो पहले हम बहुलक वर्ग का निर्दारन करने के लिए on grouping करेंगे, तो grouping के लिए हम पहले 2-2 के जोड़े बनाएंगे, फिर 1-2 के जोड़े बनाएंगे, फिर 2 बनाएंगे और अन्त में मिशलेशन करेंगे यह आपको अच्छे से आता है समुहन समौन समौन सेकेंड समौन थर्ड समौन फॉर्ट समौन और विशलेशन तो यह आपको करना है तो देखि इन दोनों को हम जोड़ेंगे त्वाल वायगा यह 27 आएगा तोड़ा स्पीड से कर देता हूं आपको आता है फिर एक छोड़ कर नोगे पिर दो को जोड़ेंगे 19 आए इन दोनों को जोड़ेंगे 33 आएगा इन दोनों को जोड़ेंगे 55 फिर यह तिन तिन के जोड़े बनेंगे तो 12 12 24 हो जाएगा पिर यह तरनों को जोड़ेंगे 16 और 5 21 41 हो जाएगा और लास्ट में 2 बच जाएगा फिर एक संक्या छोड़कर जोड़ेंगे तो आएगा 77 14 34 फिर इन 3 को जोड़ेंगे 15 और 15 33 15 और 15 और 18 33 आएगा फिर दो संक्या छोड़कर जोड़ेंगे 3 3 के जोड़ेंगे दो संक्या छोड़कर 15 5 45 फिर यह जोड़ेंगे 15 और 20 तो आम ने क्या किया है पहले दो दो के जोड़ेंगे पर एक संक्या छोड़कर इन को जोड़ा 45 आया इन तीनों को जोड़ा 20 आया विसलेशन करेंगे तो सबसे बड़ी संक्या देखें में आप पहले भी आपको बताया हमेश्या सबसे बड़ी संक्या 18 आप सबसे बड़ी संक्या है तो सबसे बड़ी संक्या है तीन का जोड़े 15 18 और 8 जानagt Also!!! सबसे बड़ी संक्या है उस भी ट्वलग और वार रास्ट फॉटीफाइब सबसे बड़ी इसका मतलब है यह 5 आया इसका मतलब हमारा जो बाउलक है वो लाइज कर रहा है 40 to 45 के बीच में तो हम उने क्या किया सबसे पहले grouping करके यह देखा कि बाउलक है काम तो बाउलक काम को पता चल गया 40 से 45 के बीच में बाउलक है अब देखिए 40 से 45 के बिच में बहुलक है और हमको बहुलक का निर्दारण करना है तो बहुलक का निर्दारण करने के लिए हमने फॉर्मूला लगाना है अब आप देखिए 2F1-F0-F2 बराबर नहीं होना चीए 0 यदि यह 0 होता है तो वेहिकल पिर सुतर का प्रियोग होगा अब आप देखिए हमारा यहां क्या है हमारे यहां L2 का माने 45 बहुलक बर्ग जो है बहुलक यह हो गया F1 इससे पहले वादी हो गई F0 इसके बाद वादी हो गई F2 तो हमारे यहां F1 का माने 15 F0 का माने 12 F2 का माने 18 और I का माने 5 तो यहां देखे 2 multiply 15 देखे मैं इसमें मान रखता हम 2 F1 माइनस F0 माइनस F2 बराबर नहीं होना चाहिए तो यहीं स्थी में हम क्या करेंगे सही बाउलक का निर्दान करने के लिए शुत्र को थोड़ा सा चेंज करेंगे सुत्र क्या लिखेंगे सुत्र में हमको क्या करना है इसी सुत्र को modified करेंगे Z is equal to L2 minus यहां हम क्या करेंगे ऐसे चीने लगा देंगे plus minus को बोनी करेंगे plus वे minus ignore करना है यहनी सबको plus ही treat करेंगे तो L2 कमान हमारा हुआ 45 minus 15 minus 12 divided by 15 minus 12 plus 15 minus 18 यहनी सबको plus मानना है plus मानना है तो कैसे करेंगे 45 minus 3 multiply 5 upon 3 plus 3 इसको भी plus मानना है इसको भी plus मानना है तो आएगा 45 minus 15 upon 6 तो आएगा 45 minus 2.5 that is 42.5 तो answer हमारा आएगा इसका 42.5 तो यह देखे 42.5 इन दोनों के बिच में lies कर रहा है तो इस प्रकार से अगर आपको कोई standing ऐसी प्रकार से मिले जो descending order में हो तो descending order में हो तो आपको यह formula लगा करना है अगर इस formula से सही नहीं आ रहा है तो ही आपको यह वेकल्पिक सुतर लगाना है बाकि ये वेटल पे सुत्र नहीं लगाना है ये कब लगाना है जब 2F1-F0-F2 बराबर आजाए 0 तो लगाना है सामाने रुप से बहुत काम केसेज में ऐसा होगा कि ये इसके बराबर 0 आजाए ये एक सवाल हमने जान बुझ कर ऐसा बनाया ताकि ये 0 आजाए तो आपको पता चले कि अगर ऐसी समस्या हो जाती है तो बहुत में हमको क्या करना है सामाने रुप से परिशा में भी इतना जादा नहीं पूछा जाता है पर हम ये चाते हैं कि हमारे स्टुडेंट्स पूरी तरह से हर चीज को जो सांख्यांकी की सारी बादिक्या है उसको समझे और कभी भी वो कोई सवाल गलत ने करें इस वज़े से मैंने एक ऐसा सवाल य निकालते हैं तो बहुलक निकालने में देखे क्या परिशानी आती है उसमें उसको हम समझेंगे माली ची उसको हम बोल सकते हैं ओपन एंड सिरीज यानि कोई बहुलक सतस्रेणी में ऐसा हो कि पहले वाले वर्ग है उसके अवरती बहुत ज़्यादा हो या जो लास्ट वाल किये हैं उनमें बहुलक बीचों बीच के आसपास कहीं आता है जा एक जीरो और असानी से मिल जाते हैं और ऐसी इस्तिति में बहुलक निकालना अमर लिए आसान हो जाता है तो देखिए हम क्यूशन लेते हैं माल ले जाए पर लोटी पहले वाली में अवरती ज़्यादा माल लेता हो इसकी है अब देखिए सभसे जाधा है तो एसी इस्तितितिंए अगर बहुलक वर्ग यह आता है तो उसे उपर वाला 0 हो जाएगा तो ऐसी स्थिति में क्या करना है उसके बारे में हम देखेंगे तो सबसे पहले हम क्या करेंगे grouping करेंगे grouping करेंगे तो बहुलक वर्ग यह आएगा मैंने grouping 4-5 बार करके बता दिये आप करके देख लिजे कि बाउलक वर्ग यह आएगा अब बाउलक वर्ग यह आएगा तो यह तो होगी F0 F1 होगी यह F0 होगी और यह क्या होगी F2 होगी तो अगर हम सुत्रिये लगाते हैं Z बराबर L1 प्लस F1 माइनस F0 अपॉन 2 F1 माइनस F0 माइनस F2 multiply by I तो इससे गलत आएगा क्यों गलत आएगा क्योंकि हमारा F0 is greater than F1 मैंने पहले भी डिसकर्स किया था कि अगर ऐसा आता है तो हमको वेकल्पिक सुत्र का प्रियों करना है फिर भी मैं आपको करके बताता हूँ कि हमारा बहुलक यहां आ रहा है 10 to 20 तो यहां क्या होगा L1 का मान होगा 10 F1 का मान होगा 30 F0 का मान मानना पड़ेगा 40 और F2 का मान होगा 18 और I का मान है 10 तो अगर हम इस सुत्र से लगाते हैं तो हमको क्या करना है 10 plus यहां देखे क्या होता है 30 minus 40 upon 2 multiply 30 minus 40 minus 18 multiply by 10 तो यहां बहुलक का मान 10 minus 100 यहां उपर हो जाएगा divided by 60 and 2 तो यहां बहुलक का मान आ जाएगा 10 minus 50 that is minus 40 रॉंक क्यों रॉंक हुआ क्योंकि हमारा F1 जो है वो F0 जादा है F1 से तो ऐसा कोई सवाल आ जाए जिसमें F0 जादा F1 से तो हमको इस सुतर से बाउनदका नेड़ारण नहीं करना है वरन हमको इसके लिए क्या करना है वेकल्पिक सुतर का प्रियोप करना है और वेकल्पिक सुतर क्या है यह मैंने आपको पहले भी डिसकस किया था अभी मैं एक बार और बताता हूँ कि वेकल्पिक सुतर क्या है तो Z बराबर L1 प्लस F2 अपोन F0 प्लस F2 मल्टिप्लाई बाई यह हमको फर्मुलाई यूज करना है तो L1 हमरा आएगा 10 प्लस F2 का मान हमरा आएगा 18 अपोन 18 प्लस 40 प्लस 18 40 प्लस 18 मल्टिप्लाई बाई 10 तो 10 प्लस 180 अपोन 58 हमको क्या करना है 180 दिवाइड बाई 58 180 दिवाइड बाई 58 तो वी विल गेट आंसर 3.103 तो यह हमको 10 प्लस 3.103 तो यह हमको 13.103 यह इसी के बीच में आ रहा है तो यह जैड बराबर हो जाएगा 13.103 तो इस प्रकार से कभी हम बाउलब निकालते हैं और descending सीरी जा जाती है तो बाउलब की इस प्रकार से निकाला जाता है उसको हमने जाना दूसरा अगर open end सीरी जो यानि जो frequency ही है उसमें भी हमको negative होने का chance है तो ऐसा कोई हो तो भी आप बाउलब निकाल सकते हैं बाकी generally आपको जेतना आपने बाउलब के बारे में बता रहा है बाउलब के बारे में आपको साली चीजे पता है next video में हम यह देखेंगे कि गराप की विजी से बाउलब के इस प्रकार से निकाला जाता है फिर हमारा बाउलब का पूरा लगवक complete होगा thank you